चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं फीफा वर्ल्ड कप साल 2022 की। फीफा वर्ल्ड कप साल 2022 में फ्रांस ने अपने अभियान का शानदार आगाज किया है। देर रात अल जनाब स्टेडियम में खेले गए ग्रुप डी के मुकाबले में साल 2018 की चैंपियन टीम फ्रांस ने ऑस्ट्रेलिया को 4-1 से पराजित कर दिया। आपको जानकारी दे दें कि मैच में कुल दो गोल अपने नाम किए हैं। मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया की शुरुआत काफी शानदार रही है। और ये भी जानकारी दे दें कि उसने खेल के नौवें मिनट में ही मिनट में गोल कर दिया, जहां कंगारू टीम के लिए ये गोल क्रैग गुडविन में ने मैथ्यू लेकी में एक खूबसूरत क्रॉस पर किया है। वहीं तीन मिनट बाद फ्रांस के लिए एक दुखद घटना घटी, जब लेफ्ट बैक लुक्स हर्नांडेज का घटना जो घुटना है वो मुड़ गया, जिसके चलते उन्हें स्ट्रेचर पर लाद कर पिच से बाहर ले जाया गया। फ्रांस आखिरकार 27वें मिनट में गोल करने में कामयाब रहा। यही नहीं, 36 वर्षीय ओलिवर गिरोड फीफा वर्ल्ड कप के इतिहास में किसी एक मैच में दो गोल दागने वाले दूसरे सबसे उम्रदराज खिलाड़ी बन गए हैं। ये रिकॉर्ड कैमरून के रोजर मिल्ला के नाम पर हुआ है, जिन्होंने साल 1990 के वर्ल्ड कप में कोलंबिया के खिलाफ दागे थे। वहीं आपको जानकारी ये भी दे कि इस तरह फ्रांस ने 4-1 से ये मैच अपने नाम कर लिया।